एक भीषण सड़क हादसे की खबर सामने आ रही है राजस्थान के बूंदी जिले से, जहां रविवार की सुबह करीब साढ़े चार बजे के आसपास लोगों से भरी इको गाड़ी डंपर से टकरा गई है। बताया जा रहा है कि बाजरी से भरे ट्रक ने इको गाड़ी को टक्कर मार दी है। टक्कर इतनी भयानक थी कि मौके पर ही छह लोगों की मौत हो गई है, जबकि तीन लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि हादसा जयपुर नेशनल हाईवे पर हिंडोली थाना इलाके में हुआ है। पुलिस के मुताबिक मौके पर टीम भेजी गई है और घायलों को इलाज के लिए बूंदी के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक उमा शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि मध्य प्रदेश के देवास से लोग खाटू श्याम जी का दर्शन करने के लिए जा रहे थे। इसी बीच हिंडोली थाना क्षेत्र में जयपुर फोर लेन पर लगदरिया भेरूजी के पास गलत साइड से आ रहे ट्रक ने इको गाड़ी को टक्कर मार दी। हादसे के बाद इको गाड़ी क्षतिग्रस्त हो गई और मौके पर ही छह लोगों की मौत हो गई है। सूचना मिलने पर प्रशासनिक अधिकारी भी मौके पर पहुंचे। इसके बाद क्रेन की मदद से सभी शवों को बाहर निकालकर बूंदी के अस्पताल ले जाया गया है। वहीं हादसे में तीन लोग घायल बताए जा रहे हैं। उनमें से एक गंभीर रूप से घायल शख्स को कोटा अस्पताल रेफर कर दिया गया है। जो घायल है उनकी पहचान प्रदीप नायक, मनोज नायक और अनिकेत नायक के रूप में हुई है। वहीं मृतकों की पहचान महेश नायक, राजेश नायक, मदन नायक, राजेश नायक, पूनम नायक और एक और अज्ञात के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि सभी लोग एक ही परिवार के हैं और गाड़ी में सवार होकर खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए जा रहे थे, तभी बजरी से भरे डंपर ने गलत साइड से आकर गाड़ी को टक्कर मार दी। हादसा इतना भयानक था कि छह लोगों की मौत हो गई है। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है।